Welcome to class number two. Percentage की जो पिछली क्लास थी वो बेसिक को हमने पूरी तरह से डिवोट किया था। वहाँ पर हमने ये सारी चीज़ें देखी थी, बेसिक डेफिनेशन, percentage को समझा था किस तरह से हम उसे देखते हैं, इंटरप्रेट कर सकते हैं, percentage रेशो का इक्विवेलेंस वन बाय टू कितना परसेंट होता है, one by three, one by four, one by six, one by eight, one by twelve, ना फ्रैक्शन से percentage conversion होता है हमारा इक्विवेलेंस। Percentage increase decrease को हम किस तरह से इंटरप्रेट करते हैं वो देखा था। Successive percentage change को समझा था, concept of product constancy equal to PC होता है वो देखा था, और concept of base change, A B से दस परसेंट कम है तो बी ए से कितना परसेंट ज़्यादा होगा, ये सारी चीज़ें वो होता है हमारा base change में। अभी जो कंसेप्ट्स थे, basics थे, उनको आज की क्लास में हम अप्लाई करेंगे। कुछ क्वेश्चंस हैं, कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी इसमें इंक्लूडेड हैं, ताकि मैं आपको दिखा सकूं कि एग्जाम में देखो कैसी कैसी चीज़ें वो पूछ रहे हैं और बिल्कुल basics वो आपके टेस्ट कर रहे हैं। तो पता होना चाहिए अपने को सवाल कैसे आ रहे हैं और हम उसको फास्ट अप्रोच कर पा रहे हैं या नहीं, प्लस कहाँ पे एक बॉटल नेक आ रहा है। नो, कई सारे ऐसे सवाल होते हैं जहाँ पे हम सॉल्व तो कर लेते हैं पर क्या होता है कि टाइम ज़्यादा लगा रहे होते हैं या सोचने में ज़्यादा समय लग रहा है कि यार इसको कैसे अप्रोच करेंगे, वो चीज़ें होती हैं बॉटल नेक। उसको अपने को इस प्रिपरेशन के टाइम पे क्लियर करते चलना है, वो इंपॉर्टेंट है। मतलब ऐसा नहीं केवल सवाल सॉल्व कर लेना एक बात है, अब पाँच मिनट दे देंगे तो, तो आप कोई भी सवाल कर लोगे, पर आ, क्यों वो एक मिनट के अंदर नहीं हो पा रहा था ना, ऐसी कहाँ पे पॉइंट था, कौन सा ऐसा कंसेप्ट था उसमें जहाँ पे समझने में प्रॉब्लम आ रही थी या उसको एग्जीक्यूट करने में प्रॉब्लम आ रही थी, वो कहलाते हैं बॉटलनेक्स। उसको आपको क्लियर करते चलना है। अब कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं जो basics को बिल्कुल टारगेट करेंगे, है ना, percentage का बिल्कुल बेसिक है ये। सबसे पहले इस वाले सवाल को देखें, ये अभी पिछले साल ही सीपीओ का पूछा हुआ सवाल है। 2.4 को कन्वर्ट करना था percentage में। अब इसको किस तरह से करें, है ना, ऑप्शंस देखें तो पॉइंट टू फोर, ट्वेंटी फोर और पता नहीं कैसे, पर बहुत लोग इसमें गलती कर रहे थे। तो मैंने सोचा चलो इसको बेसिक है तो इसी से शुरुआत करते हैं। तो 2.4% को मुझे कन्वर्ट करना है percentage में। अब मैंने पहले भी आपको बताया था कल जो पिछली क्लास थी basics में, अगर मैं कोई भी नंबर लिखूं, जस्ट कोई भी एक डिजिट में लिख रहा हूं, यहाँ पे लेटेस्ट से मैं लिख रहा हूं सेवन, तो इस सेवन को मैं इस तरह से भी तो लिख सकता हूँ, सेवन अपॉन वन। डिनोमिनेटर में हमेशा वन तो हो सकता है, उसको फ्रैक्शन के फॉर्म में तो मैं लिख सकता हूँ। अब फ्रैक्शन से percentage कन्वर्ट करना हो तो अब आसान हो गया, डायरेक्ट रूल देखा था हमने तो, जब फ्रैक्शन होता है उसको percentage में कन्वर्ट करना होता है तो हम सौ से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो ये हो जाएगा कितना, सेवन हंड्रेड परसेंट। तो अगर मुझे सेवन को कन्वर्ट करना होता percentage में तो मैं क्या करता, उसको सेवन अपॉन वन था, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते फिर उसको लिख देते सेवन हंड्रेड परसेंट। सही भी बात है, सात जो है वो एक का सेवन हंड्रेड परसेंट होता है। बस यही चीज़ यहाँ पर करनी है। टू पॉइंट फोर क्या है, पर समझने में प्रॉब्लम आ रही थी ना कि कन्वर्टेड टू percentage, लोग बेस में फंस रहे थे कि बेस क्या रखें, बेस क्या रखें। जब भी कुछ नहीं लिखा है तो बेस वहां पे नीचे वन हो जाएगा, इतना बस समझना था अपने को। सेम लॉजिक आप यहाँ पे अप्लाई कर दो। अब इस तरीके से भी कर सकते हो और चीज़ें एक्सप्लेन कर देते हैं, जो अपना unitary method था उसको भी यहाँ पे लगा सकते हैं, क्योंकि percentage है तो उसमें तो तमाम तरीकों से हम इसे कर सकते हैं। अब जैसे 2.4 है तो मुझे पता है 2.4 अपॉन में वन है, अभी लिख नहीं रहा हूँ क्योंकि एक्सप्लेन कर ही चुका हूँ। Percentage में कन्वर्ट करना है, 100 से बस इसे मुझे मल्टीप्लाई कर देना है, वही मेरा आंसर हो जाएगा। तो 240 परसेंट, ऑप्शन नंबर सी। बस 100 से मल्टीप्लाई करके उसको लिख देना था, पर आ, फंस रहे थे, कई लोग फंस रहे थे, वो उनको बेस समझ में नहीं आ रहा था कि बेस क्या रखें, बेस क्या रखें। जब कोई भी नंबर लिखा है तो बेस उसका अपने आप में वन हो जाता है, ठीक। अब इसी चीज़ को अगर देखें कि unitary method से किस तरह से देख सकते थे, तो 2.4 लिखा है, इसे मैं इस तरह से लिख सकता हूँ ट्वेंटी फोर अपॉन टेन, ठीक है, इस तरह से देख सकते हैं। मतलब जब बेस 100 है, दस है, तो यहाँ पे कितना है 24, तो जब बेस मेरा 100 होता तब यहाँ पे कितना होता, यहाँ पे एक ज़ीरो लग जाता, बस यहाँ पे भी आ रहा है 240। तो percentage क्या होता है, एक ऐसा फ्रैक्शन जिसका बेस 100 होता है, इसलिए मैंने यहाँ पे बेस 100 बनाया, आंसर यहाँ पर भी 240। तो किसी भी तरीके से आप सोच सकते थे, आ, बस ये समझना था कि बेस में आप यहाँ पे, जो मुझे समझ में आया आप लोग के जवाब से कि आप बेस में फंस रहे थे इसमें, तो बेस में इसमें नहीं फंसना है। कोई भी नंबर है, कोई भी डिजिट लिखी है तो बेस उसका वन हो जाता है। फिर नेक्स्ट, थोड़ा सा कैलकुलेशन के हिसाब से यहाँ पे मैं बस एक्सप्लेन करना चाह रहा था कि percentage वगैरह जब भी हमें निकालने होते हैं तो हम कैसे उसमें अपनी कैलकुलेशन वाले पार्ट को आसान कर लें। अब ये तो 625 है, परसेंट है, 100 से है, मतलब अगर इसको नॉर्मल तरीके से अगर आप करते तो आप लिख सकते थे कि 11 percentage है, मतलब नीचे 100 मल्टीप्लाई बाय 625, 25 से ये चार बार जाता, ये 25 बार जाता, फिर आप इसको मल्टीप्लाई करके चार से डिवाइड कर रहे होते और आंसर निकाल देते। एक तरीका वो हो सकता है, नॉर्मल तरीका है, पर यहाँ पे पहले फ्रैक्शन में लिखो, फिर सिंप्लीफाई करो, फिर मल्टीप्लाई करो और फिर डिवाइड करो ना, ये मल्टीप्लाई डिवाइड वाला पार्ट है ना, ये हो जाएगा यहाँ पे टाइम कंज्यूमिंग। तो यहाँ पे हम यूज करना चाहेंगे टेन परसेंट और वन परसेंट इसके कंसेप्ट को।
टेन परसेंट वन परसेंट के कंसेप्ट को। कोई भी नंबर हो, कोई भी नंबर हो, कितना भी खराब नंबर हो, sixty seven point two five six eight nine, इसका अगर मैं आपसे बोलूँ टेन परसेंट निकालना है तो बहुत आसानी से निकाल दोगे, केवल डेसिमल ही तो शिफ्ट करना है। वन परसेंट बोलना है तो भी आसानी से निकाल दोगे, दो डेसिमल शिफ्ट करना है। तो कोई भी परसेंटेज जब भी हमें निकालना होता है किसी नंबर का तो उसका एक परसेंट और दस परसेंट निकालना निहायत ही आसान होता है। तो हम लोग क्या कर रहे हैं कि कैलकुलेशन वाले पार्ट में जब भी परसेंटेज निकालना होगा किसी भी नंबर का तो उसे सॉल्व नहीं करेंगे, वन परसेंट टेन परसेंट को वहां पे लगा देंगे, क्योंकि हमें पता है आसान है लगाना। फॉर एग्जाम्पल इसको अगर देखें सिक्स ट्वेंटी फाइव को इलेवन परसेंट निकालना है, इलेवन परसेंट का क्या मतलब है, टेन परसेंट प्लस वन परसेंट। तो अगर मैं सिक्स ट्वेंटी फाइव का टेन परसेंट देखूं तो वो कितना होता, एक डेसिमल यहाँ पे आ जाता सिक्स टू पॉइंट फाइव, तो दस परसेंट है सिक्सटी टू पॉइंट फाइव, एक परसेंट कितना होता, एक डेसिमल और यहाँ शिफ्ट हो जाता तो सिक्स पॉइंट टू फाइव। बस इसको जोड़ देना है सिक्सटी एट पॉइंट सेवन फाइव, यही अपना आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। तो अप्रोच बस यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ कि कैस, किस तरह से हम परसेंटेज में थोड़ा सा अपना काम आसान कर सकते हैं। बजाय मल्टीप्लाई डिवाइड करने के हमने उसको क्या कर दिया, सब्ट्रैक्शन और एडिशन में कन्वर्ट कर लिया। तो जोड़ना या घटाना आसान पड़ता है बजाय कि नंबर्स के मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन के। आसान पड़ता है इन द सेंस थोड़ा सा कम टाइम लगता है। मैं बस दो लाइन यहाँ पे लिखी, जोड़ा और आंसर निकाल दिया कि बजाय इसको सिंप्लीफाई करूं फिर चार से डिवाइड करूं वो सब कुछ करूं तो वो लेंदी हो जाता है, टाइम कंज्यूमिंग है। तो हमेशा ये टेन परसेंट वन परसेंट को ध्यान में रखना, कितना भी कैसा भी परसेंटेज निकालना हो। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपसे बोलूँ कोई भी नंबर है उसका ट्वेंटी सेवन परसेंट निकालना है किसी भी नंबर का, कोई भी नंबर हो ट्वेंटी सेवन, तो उस ट्वेंटी सेवन को मैं किस तरह से ब्रेक कर लूँ, जैसे यहाँ पे ग्यारह को मैंने दस और एक में ब्रेक किया था, इस सत्ताईस को मैं किस तरह से ब्रेक करूँ, तो मुझे पता है कि काम तो मुझे दस और एक में करना है, तो अगर मैं टेन परसेंट निकाल लूँ तो कोई भी नंबर का टेन परसेंट मुझे पता है निकालना आसान है, और जो भी निकला उसको दो से मल्टीप्लाई कर दूँ तो ये मेरा बीस परसेंट वाला हिस्सा मुझे दे देगा। ठीक, अब अगर मैंने दस परसेंट निकाल लिया था उसका आधा कर दूंगा तो पाँच परसेंट मिल जाएगा, या एक परसेंट निकाल के सात से मल्टीप्लाई कर दो, दोनों तरीके से आप उसको देख सकते हो कि अगर मैं यहाँ बोल रहा हूँ कि एक परसेंट निकाल लो उसको सात से मल्टीप्लाई कर दो, वो आपको देगा सात परसेंट, वो आपको दे देता सात परसेंट। जो आता हिस्सा उसको इस तरह से आप जोड़ लेते, वो आपको आंसर ट्वेंटी सेवन परसेंट निकाल के दे देता। या फिर यहाँ पे टेन परसेंट को दो से मल्टीप्लाई कर दिया, यहाँ पे इसका आधा कर दो पाँच परसेंट मिल जाएगा, फिर एक परसेंट को दो बार मल्टीप्लाई कर दो तो वो दो, मतलब दस और बीस, पाँच और दो सत्ताईस, वहां से भी मिल जाता। ये तरीका। और क्या कर सकते थे कि जरूरी थोड़ी हर बार प्लस में ही लेके जाएं, माइनस करके भी कर सकते थे। तो इस ट्वेंटी सेवन को मैं इस तरह से भी देख सकता था कि टेन परसेंट मैं निकाल लेता, जो भी वैल्यू आती उसको तीन से मल्टीप्लाई कर देता, वो मुझे थर्टी परसेंट दे देता। अब मैं वन परसेंट निकाल लेता, और सत्ताईस तक जाना है मतलब तीन मुझे तीन स्टेप माइनस करनी है, इसका तीन तीन गुना निकाल लेता वैल्यू का और वो मुझे तीन परसेंट देता, दोनों को मैं माइनस कर देता, तो मुझे वहाँ से भी सत्ताईस परसेंट मिल जाता। इस तरह से, क्योंकि दस परसेंट और एक परसेंट निकालना बहुत आसान है, निहायती आसान है, है ना। तो इसलिए इस चीज़ का हम फिर यूज़ करेंगे अपनी कैलकुलेशंस में। क्यों ज़बरदस्ती मल्टीप्लाई डिवाइड करें जब हम आसान नंबरों का एडिशन सब्ट्रैक्शन कर सकते हैं उसकी जगह। ठीक, थोड़ा सा इस पर और प्रैक्टिस कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, अब यहाँ पे इलेवन पॉइंट फाइव परसेंट निकालना है सिक्स ट्वेंटी फाइव का, तो डेसिमल आ रहा है तो घबराना नहीं है, ठीक है डेसिमल है तो क्या हुआ, पॉइंट फाइव क्या होता है, एक ही का तो आधा होता है, तो हम अपना उसी चीज़ को अप्लाई करेंगे यहाँ पे भी। इस इलेवन पॉइंट फाइव परसेंट को मैं तोड़ सकता हूँ ten percent plus one percent plus zero point five percent, ये तीन हिस्से निकाल लूँगा, उसको मैं जोड़ दूंगा तो मेरा इलेवन पॉइंट फाइव परसेंट आ जाएगा। तो सिक्स ट्वेंटी फाइव का टेन परसेंट होगा सिक्सटी टू पॉइंट फाइव, एक परसेंट होगा six point two five, zero point five percent मतलब इसका मुझे आधा कर देना है, तो ये हो जाएगा थ्री, यहाँ से इसको टू फिफ्टी है मतलब वन ट्वेंटी फाइव, इसको यहाँ पे जोड़ दो। आ, ये हिस्सा यहाँ पे पाँच है, ये सात है, यहाँ पे आठ है, डेसिमल लग जाएगा, आ, यहाँ पे हो जाएगा ये छः दो आठ और यहाँ पे तीन है मतलब seventy one, seventy one point eight seven five. Options में देखें तो ऑप्शन नंबर डी। तो कितना आसान है उसको करना, बस तीन चीज़ें, दस परसेंट लिखा, एक परसेंट लिखा, एक परसेंट का आधा करके लिखा और जोड़ दिया, वो मेरा आंसर हो गया। क्यों ज़बरदस्ती मैं इसको डेसिमल को नीचे टेन लगाऊं, फिर सिंप्लीफाई करूं, फिर जो भी नीचे डिवीजन में है उससे डिवाइड करूं, वो लेंदी हो जाता है। ये करना बहुत आसान है। तो टेन परसेंट और एक परसेंट उसका हम जम के यूज़ करेंगे, सिर्फ परसेंटेज में ही नहीं, पूरे अरिथमेटिक में जहां जहां परसेंटेज हमें निकालना होगा किसी भी नंबर का, वहां वहां हम इसका इजीली यूज़ कर सकते हैं। और ज़रूरी नहीं कि टेन के पास ही हो तो, है ना। ट्वेंटी सेवन का मैंने एग्जांपल दिया, थर्टी वन परसेंट की किसी नंबर का निकालना होता तो दस परसेंट निकाल के तीन से मल्टीप्लाई कर देता, एक परसेंट में उसमें और जोड़ देता, तो कैलकुलेशंस मेरे फास्ट हो जाएंगे उससे। एक और क्वेश्चन करते हैं इसी पे, ये थर्टीन परसेंट आपको निकालना है उसी नंबर का, तो अब तो समझ में आ गया, अब तो कर सकते हैं। दस परसेंट अगर देखें इसका तो वो होता सिक्सटी टू पॉइंट फाइव, एक परसेंट, अब मुझे तीन परसेंट निकालना है तो एक परसेंट निकाल के तीन से मल्टीप्लाई कर दूंगा, एक परसेंट कितना है सिक्स पॉइंट टू फाइव, तीन से इसे मुझे मल्टीप्लाई कर देना है, ये हो जाएगा पॉइंट सेवन फाइव और यहाँ पे एटीन, इतना हिस्सा बस यहाँ पे जोड़ देना है।
ठीक, यहाँ पे पाँच, यहाँ पे बारह, एक कैरी चला जाएगा, एक यहाँ पे, एक कैरी यहाँ पे रहेगा, eight, eighty one point two five, option number C यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो इसलिए ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है। थोड़ा सा Percentage निकाल रहे हैं तो उसके एप्लीकेशंस तो समझ में आने चाहिए ना, थ्योरी के लिए थोड़ी क्लासेस कर रहे हैं, हमें तो क्वेश्चंस को सॉल्व करना है तेज़ी से, कैलकुलेशंस अपनी फास्ट करनी है, आंसर हमें निकालना है। तो ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं, कंसेप्ट्स हैं, कैलकुलेशन के ट्रिक्स हैं जो कि हम लोग पूरे कोर्स के दौरान अलग-अलग सीखते चलेंगे। हाँ, जहाँ जो चीज़ें रहेंगी, जहाँ पे कैलकुलेशंस आसान हो जाती है उनको करने से, वो सब मैं आपको बताता चलूँगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15, एक hectare is what percent of 1 square kilometres. एक हेक्टेयर, अब यहाँ पे यूनिट कन्वर्जन अपने लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं क्योंकि इस पर बेस सवाल दिखे हैं ना, इसी तरह के और भी कई सारे सवाल आपको प्रीवियस ईयर में देखने को मिलेंगे। तो एक हेक्टेयर सबसे बड़ी स्क्वायर किलोमीटर तो सबको पता है, लोग हेक्टेयर में फंसेंगे कि हेक्टेयर होता कितना है। तो पहले यूनिट कन्वर्जन को हम देख लेते हैं जो हमारा इसमें यूज हम कर सकते हैं। आ, एक चलो डायग्राम बना के दिखा देता हूँ ना। अगर बेसिक यूनिट यहाँ पे मैं लिखूँ, बेसिक यूनिट मैं यहाँ पे डिनोट कर रहा हूँ। अब ये बेसिक यूनिट क्या है, मीटर हो सकती है, ग्राम हो सकता है, कोई भी हो सकती है। तो इसको मैं कह रहा हूँ कि ये बेसिक यूनिट है। अब इस बेसिक यूनिट से अगर मैं कम की तरफ जाऊं ना, कि उससे कम क्या होगा, जैसे मीटर से और नीचे जा रहा हूं तो डेसीमीटर होगा, मिलीमीटर होगा, सेंटीमीटर होगा, वो सारी चीज़ें, तो उसका मैं ऑर्डर लिखता चल रहा हूँ। ये बेसिक यूनिट है, इससे अगर मैं और एक स्टेप नीचे जाऊंगा तो आएगा डेसी, और एक स्टेप मैं नीचे जाना चाह रहा हूं, डेसी से एक स्टेप और नीचे तो आएगा सेंटी, और एक स्टेप नीचे जाऊंगा तो वहां पर आएगा मिली। अब अगर इस बेसिक यूनिट से ऊपर की तरफ मैं चलूंगा तो नेक्स्ट स्टेप आएगा, यहाँ पे डेसी है तो यहाँ पे डेका, इसके नेक्स्ट स्टेप आएगा हेक्टो, और अगला स्टेप आएगा किलो। अब इसकी वैल्यूज देख लेते हैं। डेका क्या होता है, 10 टाइम्स, तो यहाँ पे आप ये होता है 10 टाइम्स। हेक्टो क्या होता है, 100 टाइम्स। किलो क्या होता है, 1000। ना, किलो से तो फैमिलियर हो ही, किलोग्राम, किलोमीटर्स, तो 1000, एक किलोमीटर में 1000 मीटर्स होते हैं। अब छोटी डिक्रीजिंग छोटी वाली यूनिट्स को देखें तो डेसी का मतलब होता है 1/10, सेंटी का मतलब होता है 1/100, मिली का मतलब होता है 1/1000।
ये हो गया अपना बेसिक यूनिट कन्वर्जन। तो कोई भी यूनिट होगी उससे जब आप ऊपर की तरफ चलेंगे 10 times deca, 100 times hecto, 1000 times kilo. नीचे की तरफ आप चलोगे 1/10 होगा डेसी, 100 होगा सेंटी, वन थाउजेंड, वन बाय थाउजेंड होगा मिली। इसी लॉजिक को अपने को लगाना है। तो, अ, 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 अपने यूनिट कन्वर्जन बेस्ड सवाल 100% किसी भी सवाल, अ, एग्जाम में देख सकते हैं। ये तो बेसिक माना जाता है, इसलिए बेसिक में देख भी रहे हैं। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। एक हेक्टेयर है ना, अब ये, अ, एरिया की बात चल रही है, एरिया की बात चल रही हो यहाँ पे स्क्वायर किलोमीटर्स, तो एक हेक्टेयर में कितना एरिया होगा उसका परसेंटेज मुझे निकालना है कि एक स्क्वायर किलोमीटर में कितना होगा। यहाँ पे सबसे पहले अगर मैं बेस की बात करूँ, एक स्क्वायर किलोमीटर, हम्म, मतलब 1000 मीटर मल्टीप्लाई बाय 1000 मीटर, ये तो मेरा बेस बन गया 1 स्क्वायर किलोमीटर का। एक हेक्टेयर का क्या मतलब होता है, यहाँ पे 100, मतलब उसमें 100 मीटर्स होंगे, तो 100 मीटर मल्टीप्लाई बाय 100 मीटर, ये मेरा हेक्टेयर हो गया एक, और ये मेरा एक स्क्वायर किलोमीटर हो गया। इसका मुझे परसेंटेज निकालना है कि एक हेक्टेयर इसका कितना परसेंट है, तो क्या करते हैं परसेंटेज निकालने के लिए 100 से मल्टीप्लाई कर देते हैं, जितने जीरोस हैं उनको कैंसिल करते चलो, 1 2 यहाँ चले गए, ये कैंसिल आउट हो जाएगा, एक इससे चला जाएगा, यहाँ पे 2 और यहाँ पे 2, मतलब 1%। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे हो जाएगा करेक्ट। तो ये सिंपल से unit base, unit, unit conversion base हमारे सवाल हैं, पर ये चीज़ें पता होना चाहिए ना। किलो तो सबको पता रहता है, सेंटी वन अपॉन हंड्रेड पता है, हेक्टो थोड़ा सा नया है, डेका और डेसी, डेसी भी थोड़ा सा कॉमन है, कई सारे एग्जाम्पल्स में आपको दिखा होगा। अ, सिर्फ यहीं पर टीयर 1 में ही नहीं, और भी अगर आप टीयर 2 वगैरह भी देंगे तो वहाँ पर भी, अ, डेका, डेसी, इन सब वर्ड्स का वहाँ पे यूज़ हो जाता है। तो अपने को पता होना चाहिए कि बेसिक कन्वर्जन से आ रहे हैं, इनकी वैल्यू इतनी इतनी होती है। तो सबको हम कन्वर्ट कर लेते हैं बेसिक यूनिट में। यहाँ पे हेक्टेयर था तो उसको मैंने मीटर में, मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट कर लिया। यहाँ पे नीचे 1 स्क्वायर किलोमीटर था, उसको भी मैंने मीटर स्क्वायर में कर लिया। अब उसकी जो यूनिट्स है आपस में कट जाएगी ना, डायमेंशन जो है उनको आपस में काट देना होता है। Question number 16, if 85% of a number is added to 75 then the result is a num-, is the number itself. The number is. Basic सवाल है, अ, अ, SSC CGL में टीयर 1 में पूछा हुआ है ये, आई थिंक 2019 में। तो अब इसमें बिल्कुल सिंपल नॉर्मल से अपनी इक्वेशन बना के भी आप कर सकते हो, या फिर 85% है तो उसको आप फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर सकते हो कि 85/100 है तो 17/20 है, उस तरीके से भी आप कर सकते हो। अभी मैं आपको एकदम सबसे नॉर्मल तरीका दिखा देता हूँ। 85% of a number is added to 75, मतलब 75 तो पहले से है, इसमें आप कुछ जोड़ रहे हो, कितना, 85% किसी नंबर का, तो उस नंबर को आप कैपिटल एन मान लो, एज्यूम कर लिया, वेरिएबल एक ले लिया, उसका 85% मतलब मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ 0.85 एन।
यही होगा इसका 85 परसेंट। इसको जोड़ने पर क्या हमें मिल रहा है? The result is the number itself, number खुद है, मिल जाता है, मतलब एन। एक लाइन की इक्वेशन बन गई, इसको सिंप्लीफाई कर लो तो 75 इक्वल टू हो जाएगा, इसको उस तरफ ले जाए मतलब 0.15 टाइम्स एन। थोड़ा सा ठीक से लिख देता हूँ इसको, 15, इतना हिस्सा बचा बस, यहाँ डबल जीरो था वहां पे ले जाओ, 15 से ये 5 बार और 2 बार जीरो मतलब 500, ऑप्शन नंबर ए। बेसिक बिल्कुल percentage के सवाल हैं, आप चाहें तो फ्रैक्शन में कन्वर्ट करके उसको कर लीजिए, वो भी कन्वीनियंट तरीका है, या इस तरह से आप उसको वन लाइन इक्वेशन बना के सिंपल से तरीके से आप सॉल्व कर लो। कोई इस तरह का कुछ भी आएगा, घटाए बढ़ाए कुछ भी करने को वो दे, हम सब कुछ एक लाइन की इक्वेशन बना के लिख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 17, ये सीपीओ 2019 का सवाल है। तो थोड़ा सा वर्ड्स वो इंक्लूड कर देते हैं, है ना। Percentage में मैंने बताया भी था लैंग्वेज बेस्ड क्वेश्चंस बहुत सारे बनते हैं, तो ये उसी तरह का एक लैंग्वेज बेस्ड सवाल हो गया कि if 20% of A equal to B then B percent of 20 is equal to. थोड़ा सा ऐसा देख के अजीब सा लगता है कि क्या है ए बी, किसका क्या percentage ले रहे हैं, पर जो भी कंडीशंस दिखी हैं उसको बस आप लिखते जाओ, उसको लिखते जाओ, अपने आप आंसर पे आप पहुंच जाओगे। 20% ऑफ ए, इस 20% को मैं फ्रैक्शन में कन्वर्ट करूं तो 1/5 होता है, मतलब पहली ये जो इतना हिस्सा है, यहाँ से मुझे एक इंफॉर्मेशन मिल गई कि ए की जो वैल्यू है वो है 5 टाइम्स बी, ये पहले पार्ट से पता चल गया। अब इसका यूज कर लूंगा मैं सेकंड वाले पार्ट में कि बी परसेंट ऑफ 20 मुझे निकालना है। बी परसेंट, बी की वैल्यू क्या होगी, 5 को इस तरफ ले जाएंगे तो ए बाय फाइव, मतलब ए बाय फाइव percentage है, मतलब one upon hundred of twenty is equal to, इसी चीज को बस मुझे सिंप्लीफाई कर देना है। तो अब क्वेश्चन में देखें तो percentage तो रिटेन हो रहा है, तो मतलब वन अपॉन हंड्रेड को अपन ऐसा का ऐसा ही लिखा रहने देते हैं या percentage के टर्म में लिख देते हैं। Percentage 5 से सिंप्लीफाई कर दो इसको 4 बार, तो ए परसेंट ऑफ 4 बोल दो या 4 परसेंट ऑफ ए बोल दो, जो ऑप्शन में होगा उसको लगा देंगे। 4% ऑफ ए बोल रहा है, यही अपना आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये सब आपस में मल्टीप्लीकेशन में आ रहे हैं। तो ये जो percentage है वो आप ए को दे दो या percentage जो है वो 4 के बाद लगा दो, एक ही बात है। जैसे कि यहाँ पे मैं अगर ये समझ में ना आया हो तो यहाँ पे लिख देता हूँ, यहाँ पे ए बी लिखा है तो कुछ और ले लेते हैं कि अगर मैं ये बोलूँ कि एक्स परसेंट ऑफ वाई है, इसको मैं हमेशा ये बोल सकता हूँ कि वाई परसेंट ऑफ एक्स। ये समझने में कोई दिक्कत?
X percent of Y is equal to Y percent of X, क्योंकि सब कुछ क्या है मल्टीप्लीकेशन में आ रहा है, तो मल्टीप्लीकेशन में आ रहा है तो आप ए इंटू बी करो या बी इंटू ए करो, एक ही बात होती है ना, मल्टीप्लीकेटिव बेसिक प्रॉपर्टी है वो तो, तो यही चीज़ है। तो अब इस चीज़ का हम कई बार कैलकुलेशंस में देखो बहुत यूज़ करेंगे। मान लो कि ऐसा कुछ नंबर हो कि 2.4% ऑफ 20, ऐसा कुछ निकालना हो, तो क्या ज़रूरी है मैं 2.4 का परसेंटेज निकालूं और कोई ऐसा कुछ करूं? मैं इसको ऐसा भी तो कर सकता हूं 20% ऑफ 2.4, ऐसा कुछ। तो वो डिपेंड करेगा क्वेश्चन में किस तरह से आ रहा है। पर जब भी मल्टीप्लिकेशन में चीज़ें आ रही हैं, परसेंटेज हो कोई नंबर्स हो, तो हमेशा हम उनको रीअरेंज करके अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से फिर उसको, अ, अ, इक्वेशन लिखेंगे। ज़रूरी नहीं कि उन्होंने जैसा लिख के दिया उसी को फॉलो करेंगे। ये है थोड़ा सा छोटी छोटी स्मार्टनेस है जो अपने को कैलकुलेशन के टाइम पर लगा देनी होती है। अप्रोक्सीमेशन के जिन, अ, एग्जाम्स में सवाल आते हैं वहाँ पे ये सब चीज़ें बहुत टेस्ट होती हैं कि परसेंटेज का साइन दिया है तो वहाँ पे फिर यही करना भी पड़ता है कि इस परसेंटेज, इसका परसेंट नहीं निकालेंगे हम, 20 का परसेंट निकाल के और फिर उसको सिंप्लीफाई कर देंगे, तो कैलकुलेशंस अपने आसान हो जाते हैं। ये चीज़ें अपने को बेसिक बिल्कुल हैं परसेंटेज की, या पूरे इनफैक्ट पूरे अरिथमेटिक की, पूरे मैथ्स की बिल्कुल ये बेसिक चीज़ है। इनको सीखते चलना है क्योंकि बाद में देखो क्या है, सारे सवाल ही सवाल है ना, सारे प्रैक्टिस बेस्ड सवाल रहेंगे, तो वहाँ फिर, अम, ये एक्सपेक्टेड रहेगा कि आपको ये बेसिक्स पता है तो आप उनको अप्लाई कर रहे होगे, या आपको कोई, या आपको मैं सॉल्व करके बता रहा हूँ तो आपको पता होना चाहिए कि अच्छा ये क्लास में बताया था बेसिक में, उस प्रॉपर्टी को हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं। तो ये लिंक बनना चाहिए, मिस नहीं होना चाहिए ये चीज़ें। Question number 18, uh, if decreasing 120 by x percent gives the same result as increasing 40 by x percent. अब पिछला वाली जो हमारी क्लास थी उसमें मैंने percentage increase और percentage decrease दोनों के बारे में बताया था कि उसे हम किस तरह से इक्वेशन बेस्ड फॉर्म में लिख सकते हैं। अब ये जो सवाल है SSC CGL का है 2019 का, टीयर 1 में पूछा है किसी शिफ्ट में, तो बिल्कुल वही बेसिक प्रॉपर्टी आपकी टेस्ट हो रही है। अब दो लाइन में लिखा है कि इसका परसेंट ये है उसका परसेंट वो, तो सब पढ़ के लगता है कि यार कितनी कॉन्वोलेटेड, कितनी घुमा फिरा के लैंग्वेज लिखी है, पर जो जो चीज़ें लिखी हैं बस उसको लिखते चलो। एक लाइन की क्वेश्चन आपने पहले बना ली ना तो आगे सब कुछ फिर दिखने लगेगा। जैसे इस वाले को अगर सॉल्व करें, if decreasing 120 by x percent, x percent से किसी नंबर को डिक्रीज करना है। फॉर एग्जाम्पल अगर कोई भी नंबर है एन, उसको अगर, अगर मैं ये बोलूँ कि 10% से उसको मुझे कम करना है, तो हम उसे किस तरह से लिख रहे होते थे कि n multiply by 100 minus 10 upon 100, यही लिखते हैं, यही उसका इफेक्ट होता है ना, 10% कम करने का इफेक्ट ये होता है। अगर 10% से इंक्रीज कर रहे हो, कर रहे होते तो 100 प्लस 10 अपॉन 100 इस तरह से लिख रहे होते। इसी चीज़ को बस यहाँ पे लगा देना है, बिल्कुल बेसिक ही चीज़ वो आपकी टेस्ट कर रहे हैं, कोई खतरनाक सवाल नहीं पूछा है उन्होंने परसेंटेज पे।
120 है, उसको x, अ, डिक्रीज करना है x परसेंट से, मतलब यहाँ पे आप क्या लिखोगे, 100 माइनस एक्स अपॉन 100। वो सेम है, मतलब इक्वल टू यहाँ पे हो जाएगा। अगर आप 40 को x परसेंट से इंक्रीज करते हो तो 40 को x परसेंट से इंक्रीज करने का मतलब 100 प्लस x डिवाइडेड बाय 100। एक लाइन की अपनी इक्वेशन बन गई। अब यहाँ जो जो कटेगा उसको हटाते चलो, 100 पूरी तरह से कट गया, 4 से ये 3 बार चला जाएगा, सिंप्लीफाई कर लेंगे तो ये 300 माइनस थ्री एक्स बराबर हो जाएगा 100 प्लस एक्स के। इसको सिंप्लीफाई करें, 100 इधर आ जाएगा तो 200, ये उधर जाएगा 400, मतलब x की वैल्यू यहाँ पे मिल जाएगी 50। x की वैल्यू अपने को मिल गई। अब उन्होंने सेकेंड पार्ट में जो पूछा है उसको कैलकुलेट कर लेंगे। Then x percent of 120 is what percent less than x plus 20% of 180. तो जो वैल्यू है उसको निकाल लेते हैं। X परसेंट 120, 120 का 50% निकालना है, मतलब बेसिकली आधा कर देना है। इसका आधा कितना हो जाएगा, 105। X percent of one, two ten, uh, two hundred ten निकाल दिया। Is what percent less than x plus 20% of 180. X तो ऑलरेडी 50 है प्लस 20, मतलब 70% निकालना है इसका। एक जीरो सात से, अ, 70 वाला कट जाएगा, एक यहाँ पे कट जाएगा। एटीन इंटू सेवन होता है 126, तो दूसरा नंबर जो है वो है 126। कितना परसेंट कम है वो हमको बस कैलकुलेट करना है। तो इन दोनों के बीच में डिफरेंस कितना आ रहा है, 20 प्लस 1, मतलब 21 का गैप आ रहा है। कितने पर बेस क्या बनेगा, 105 या 126। What percent less than second वाले से है ना, लेस देन, तो ये अपना बेस बनेगा, मतलब 126। 126 अपना बेस बन जाएगा। Percentage निकालना है, 100 से मल्टीप्लाई कर देंगे। ये किससे कटेगा, आ, 3 से तो कटेगा, तो ये 7 बार हो जाएगा, ये 4 और 2 बार हो जाएगा, 7 से ये कट जाता है 6 बार। तो 1/6 है। 1/6 क्या होता है, इक्विवेलेंस में हमने देखा था पहली वाली क्लास में, 1/6 मतलब 16.67% या फिर sixteen two by three. Option number C यहाँ पे हो जाएगा करेक्ट। अ, थोड़ा सा अजीब सा भी सवाल दिख रहा है, तो पहली इक्वेशन जो कंडीशन दी है उसको आप एक बार बस पहली इक्वेशन आप लिख दो, अपने आप आगे की मेथड आप, या आगे की जो प्रोसेस है वो आपको दिखने लगेगी। और ये सारे सवाल क्या कर रहे हैं, बिल्कुल आपके बेसिक टेस्ट कर रहे हैं, और ये सारे सवाल प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं, तो कुछ भी अपने मन से सिंपल सिंपल बना के नहीं दे रहा हूं मैं आपको। ये एग्जाम में, एक्चुअल एग्जाम में आए हैं, बिल्कुल रिसेंट एग्जाम में आए हैं ना, 19-20 के एग्जाम्पल्स मैं आपको दिखा रहा हूँ ज़्यादातर, तो ऐसे ही दिखेंगे एग्जाम में। कुछ तो सवाल आसान आएंगे ना, तो उन आसान सवालों को हम कितनी फास्ट अप्रोच कर पा रहे हैं वो तो मैटर करता है, क्योंकि तभी तो हम टाइम बचा पाएंगे मुश्किल सवालों को देने के लिए। If we add 62 to a number, the number is increased by 20%.
Find the original number. तो अगर सिक्सटी टू जोड़ दे किसी नंबर में, कोई भी नंबर अगर मेरा एन है उसमें अगर मैं सिक्सटी टू को जोड़ रहा हूँ तो उसका इफेक्ट क्या आ रहा है कि जो नंबर है वो बीस परसेंट से बढ़ जा रहा है। अब ये बीस नम-, बीस परसेंट बहुत कन्वीनियंट है। बीस परसेंट को हम, अ, परसेंटेज इक्विवेलेंस में क्या लिखते हैं, वन बाय फाइव। मतलब प-, कोई वैल्यू अगर पहले पाँच यूनिट थी तो अब उसमें बढ़ोतरी कितनी हो रही है, एक यूनिट की हो रही है। तो इसका इफेक्ट हम क्या लिखेंगे, इफेक्ट लिखेंगे फाइव प्लस वन, इंक्रीज हो रहा है तो फाइव प्लस वन मतलब सिक्स अपॉन फाइव। तो पहले कोई चीज़ पाँच यूनिट थी, उसकी वैल्यू पाँच यूनिट थी, अब छः यूनिट हो गई, तो हो गया बीस परसेंट का इंक्रीमेंट वहाँ पे, बीस परसेंट से बढ़ जा रहा है। इसका मतलब जो यहाँ पे लिखेंगे कि जो नंबर है उसमें सिक्स बाय फाइव, ये मल्टीप्लाइंग फैक्टर हो जाएगा, यही हमारा बीस परसेंट है। बीस परसेंट क्या होता है यहाँ पे, वन ट्वेंटी अपॉन हंड्रेड लिख रहे होते हैं, सिंप्लीफाई करते हैं, सिक्स बाय फाइव ही आता। तो जहाँ पे हम डायरेक्ट इक्विवेलेंस का यूज़ कर सकते हैं वहाँ बिल्कुल करेंगे, टाइम बचाने के लिए तो वो कंसेप्ट सीखा था हमने। इसको सॉल्व कर लेना है, एक लाइन की इक्वेशन बन गई, तो सिक्सटी टू इक्वल टू एन उस तरफ जाएगा, मतलब आ, ये हो जाएगा एन अपॉन फाइव, एन की वैल्यू पाँच से इसको मल्टीप्लाई कर देना है। तो उसको देखो दो हिस्से में तोड़ के कर सकते हैं कि इसको लिख सकते हैं सिक्सटी प्लस टू और उसको फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो sixty into five, six five ज़ा थर्टी, मतलब तीन सौ तो वहाँ पे, प्लस टू इंटू फाइव मतलब टेन, थ्री टेन। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। If sixteen two by three percent of a number is subtracted from the number, then number becomes one twenty five. Find the original number. अब यहाँ पे क्या हो रहा है, सिक्सटीन टू बाय थ्री परसेंट, ये जो है, अ, स्पेशल परसेंटेज है क्योंकि परसेंटेज इक्विवेलेंस में हमारा देखा हुआ है। सिक्सटीन टू बाय थ्री को हम रेशो की फॉर्मेट में लिख सकते हैं वन अपॉन सिक्स, ठीक। तो ये है वो पार्ट जहाँ पे कैलकुलेशन फास्ट हो जाती है अगर आपको बेसिक्स पता है, अगर आपने परसेंटेज इक्विवेलेंस पे कमांड कर रखी है तो। और बारह नंबर, मतलब एक तो छोड़ो ग्यारह ही नंबर तो हैं जहाँ पे आपको उसको देखना है, उसमें से भी बहुत सारे तो आसान है। तो कुछ चीज़ों पे मेहनत आपको करनी पड़ेगी ना। कॉम्पिटेटिव एग्जाम में स्पीड चाहिए तो याद बहुत रखना पड़ता है, इसलिए टेबल्स याद रखते हैं, स्क्वायर क्यूब ये सब क्यों याद रख सकते हैं, करते हैं, मतलब कैलकुलेट ही कर निकालना ही तो हम तो सॉल्व भी कर सकते हैं मल्टीप्लाई करके, लेकिन एग्जाम में इतना थोड़ी टाइम रहता है, इसलिए इनको थोड़ा सा याद करना पड़ता है। तो जब चीज़ों को हम थोड़ा सा याद कर लेंगे, एक्स्ट्रा लोगों से थोड़ा सा एज मिल जाती है अपने को। कि परसेंटेज को रेशो में कन्वर्ट करना था, एकदम पलक झपक झपकते हमने कर लिया इसको। क्यों? क्योंकि सीखा, सीखने में टाइम इन्वेस्ट किया, इसलिए एग्जाम में अपना टाइम बचा पाएंगे। If sixteen two by three of a number is subtracted from the number, मतलब कोई नंबर है एन, उसमें से आपने माइनस क्या किया, नंबर मल्टीप्लाई बाय वन अपॉन सिक्स, तो नंबर क्या मिल जाता है आपको, वन ट्वेंटी फाइव। बस इसी को सिंप्लीफाई कर देना है, इसको, अ, लिख सकते हैं five by six times n equal to one twenty five, पाँच से ये चला जाएगा पच्चीस बार, ट्वेंटी फाइव इंटू थ्री होता है सेवेंटी फाइव, उसका दुगना कर देंगे एक डेढ़ सौ।
ऑप्शन नंबर सी, तो जो नंबर है वो 150 है। इसी तरह के बिल्कुल वन लाइनर क्वेश्चंस ज़्यादातर अगर आसान कैटेगरी में आ रहे हैं तो percentage में दिख रहे हैं ना, सारे प्रीवियस ईयर हैं जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो बस अप्रोच आपका फास्ट होना चाहिए कि percentage को फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर पाना ना, इक्विवेलेंस क्या होता है वो सीखना, ये सारी बेसिक हैं जो कि एग्जाम में फिर स्पीड दिला देंगे। अब एग्जाम में ऐसा सवाल आएगा तो फिफ्टीन ट्वेंटी सेकेंड्स में आप करके इसको आगे बढ़ जाओगे ना, उससे भी कम टाइम लगेगा, थोड़ी और प्रैक्टिस आपने ऐसी कर ली तो। तो यहाँ पे टाइम बचाया आपने अगर तीस चालीस सेकेंड, तो उसको आप फिर इन्वेस्ट कर पाओगे अपने लेंदी सवालों में, मुश्किल सवालों में। तो ऐस यही होता है टाइम मैनेजमेंट जो कि एग्जाम हॉल के अंदर हमको करना होता है, और ये सबकी प्रैक्टिस करनी पड़ती है, ऐसे नहीं हो जाता है वो, प्रैक्टिस करनी पड़ती है, सीखना पड़ता है, बार बार अप्लाई करना पड़ता है, अपने माइंड को फोर्स करना पड़ता है, क्योंकि प्रैक्टिस के टाइम पे तो आप लोग टाइमर वाइमर लगा के तो करते ही नहीं हो ना, आप तो ऐसे सवाल खोला, किताब खोली और उससे करने लग गए। आजकल नेट पे आपको लोग करने लग जाते हो, कोई टाइमर नहीं लगाते हो, कोई टाइम ट्रैक नहीं करते हो, तो एक घंटे में बीस सवाल हो रहे हैं आपके। अब एग्जाम में एक घंटे में बीस करोगे तो कहाँ सिलेक्शन होंगे। तो स्पीड आपको मेंटेन करनी है, थोड़ा माइंड पे प्रेशर बनाना होता है, तो वो सब चीज़ें इंपॉर्टेंट है, वो सब आपको करना है, उससे आपको बचना नहीं है, मतलब इग्नोर नहीं करना उन चीज़ों को। Next, thirty seven one by two percent of a number is added to itself, the number becomes one twenty one, find the original number. अब ये थोड़े से आजकल के ट्रेंड में स्पेशल नंबर्स हो गए हैं। क्यों स्पेशल हो गए हैं? क्योंकि एग्जाम्स में ऑलरेडी ये दिख चुके हैं, कई बार दिख चुके हैं, तो इनमें अपने को थोड़ा सा और देखना है, कमांड करनी है। थर्टी सेवन वन बाई टू, इसका मतलब होता है थर्टी सेवन पॉइंट फाइव परसेंट। अब इसको मुझे उसमें कन्वर्ट करना है अपने रेशो में, तो अगर कोई ऐसा है, अगर इसकी जगह होता कि थर्टी सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट, तो फिर मैं उसको इसी तरह से लिख रहा होता, थर्टी सेवन फाइव नीचे हंड्रेड इंटू टेन, उसको सिंप्लीफाई करता और मुझे फ्रैक्शन मिल जाता। लेकिन ये कुछ स्पेशल नंबर्स हैं, फोर्टीन पॉइंट टू एट, उसका डबल ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव सेवन, ये सब कुछ स्पेशल नंबर्स हैं। तो क्यों स्पेशल नंबर है? क्योंकि एग्जाम में दिख चुके हैं और जो हमारे percentage फ्रैक्शन का जो इक्विवेलेंस है उसके मल्टीपल्स हैं। जैसे अगर मैं इसकी बात करूं तो ये क्या होगा, अगर वन बाई एट पूछता, वन बाई एट कितना होता है, ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट, तो इसको लिख सकते हैं ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट और इसका तीन गुना कर दो, वही है ये ना, छत्तीस और उसमें one point five, thirty seven point five. इसका मतलब ट्वेल्व पॉइंट फाइव, इसको, इसको ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट, इसका इक्विवेलेंट कितना होता है, वन बाई एट। तीन से मल्टीप्लाई कर रहे हो, मतलब जो फ्रैक्शन है thirty seven one by two वो है अपना थ्री बाई एट। ये चीज़ें थोड़ा सा प्रैक्टिस के साथ आएंगी, जब आप इन नंबर्स को देखोगे, इस पे बेस सवाल को देखोगे, कैसे वो निकाला, उस चीज़ को देख लोगे। जैसे इस एग्जांपल में अब ये आपको एक बार देखने को मिल गया कि thirty seven one by two percent इतना होता है, अब ये आपको काइंड ऑफ याद हो जाएगा। जब एक बार और प्रैक्टिस कर लोगे बस खत्म, और कहीं दिखेगा तुरंत आप थ्री बाई एट लिखोगे और जो भी ऑपरेशन आगे लिखा होगा करते चलोगे, तो स्पीड डेवलप हो गई। बाकी लोग इसको बैठ के डिवाइड डिवाइड कर रहे होंगे, आप एक झटके में बिल्कुल खटाक से एक्चुअल फ्रैक्शन लिख दोगे। तो स्पीड का अंतर तो पड़ता है और प्रैक्टिस से बनता है, सीखना पड़ता है, बहुत सारी चीज़ें रहती हैं। इस सवाल को देखें तो इतना परसेंट से आप if 37.5% of a number is added to itself, उसमें जोड़ा, इसको जोड़ने का क्या मतलब है? अब वो उस इक्वेशन को नहीं लिखूंगा मैं, अब मैं आपको इस फ्रैक्शन से समझाऊंगा कि पहले अगर नंबर 8 था, 8 कोई वैल्यू थी, वैल्यू बोल देते हैं, 8 अगर वैल्यू थी तो उसमें 3 का इजाफा हुआ है, इतना उसमें और बढ़ाया गया, मतलब नया नंबर कितना हो गया होगा, 8 प्लस 3 11। ठीक, यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ 11/8। कलर चेंज कर देता हूँ, सब एक जैसा हो गया इसमें, है ना, कंफ्यूज हो जाएंगे। तो ये हो गया 11/8। इसको अब सॉल्व कर रहे हैं अपन। तो 37.5% से किसी नंबर को अगर आपने बढ़ाया तो उसका जो फ्रैक्शन इक्विवेलेंट हो जाएगा 11/8। मतलब पहले अगर उसकी वैल्यू नंबर की 8 थी तो अब उसकी वैल्यू हो जाएगी 11। द नंबर बिकम्स 121, तो जो भी नंबर था एन, ये हो जाएगा, क्या बन जाएगा ये 121। सिंप्लीफाई कर देना, ये 11 का स्क्वायर होता है, एन की वैल्यू हो जाएगी 88, option number A. Next, 30% of a number is 243, find 130% of then of that number. 130% आपको यहाँ पे निकालना है। तो नॉर्मल तरीका अगर यहाँ पे देखते तो 30% ऑफ अ नंबर इज ये, फिर आप 100% निकालते ना, नंबर मिल जाता, फिर आप उसको 130% से बढ़ाते, ऐसे करते। अब यहाँ पे स्टेप्स बचाई जा सकती है, वो एक स्टेप जो है उसको बचा सकते हैं। कैसे? हम यहाँ पे unitary method का यूज करेंगे। सिंपल, हमें पता है परसेंटेज में वो डायरेक्ट प्रोपोर्शन फॉलो करता है, तो हम उस चीज का यूज करेंगे। 30% of a number is 243, तो सीधा सीधा उन्होंने आपको ये बता दिया कि 30% की जो वैल्यू है वो है 243, और 130% निकालना है तो मैं यहाँ पे 100% ना निकाल के मैं डायरेक्ट लिखूंगा 130%। वो 100% निकालने वाला स्टेप मैं यहाँ पे स्किप कर दूंगा, बचा लूंगा, क्योंकि मुझे पता है कि सब आगे जब इसको अगर 100% से भी करोगे तो सब कुछ कट पिट जाएगा, तो क्यों उस चीज़ को बार बार लिखना। सिंपल unitary method का हम यूज़ करेंगे, हमें पता है वो परसेंटेज में फ्लॉलेसली काम करती है। तो, तो 30% की वैल्यू इतनी है, 130% की कितनी होती, 243 डिवाइडेड बाय 30 यहाँ पर मल्टीप्लाई बाय 130, सॉल्व करेंगे, वही हमारा आंसर हो जाएगा। 0 यहाँ पे कट गया, 3 से ये तो जाएगा नहीं तो इसको काट सकते हैं 8 और एक बार। 81 मल्टीप्लाई बाय 13 करना है। अब यहाँ पे मल्टीप्लीकेशन आ गया दो डिजिट का दो डिजिट से, तो या तो आप इस यहाँ पे जो कैलकुलेशन वाली प्लेलिस्ट में मैंने आपको बताया हुआ था रेनबो मल्टीप्लीकेशन, उसको लगा सकते हो, या फिर चूंकि नंबर 10 के क्लोज है तो यहाँ पे हम इसको भी तोड़ के लिख सकते हैं। मतलब यहाँ पे मैं इसे लिखूंगा 81 मल्टीप्लाई बाय 10 प्लस 3, ब्रैकेट में है वो टेन प्लस थ्री, तो बरा, बात बराबर ही है। एटी वन इंटू थर्टीन करने का मतलब है कि eighty one multiply by bracket ten plus three, तो दो हिस्सों में मैंने इसको तोड़ दिया। पहला हिस्सा मुझे क्या दे देता, eighty one multiply by ten, eight one zero. दूसरा हिस्सा मुझे क्या देता, एटी वन मल्टीप्लाई बाय जो बचा हुआ तीन है, तीन से मल्टीप्लाई करना है, तो तीन एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, जोड़ देंगे यहाँ पे वन जीरो फाइव थ्री, यही अपना आंसर हो जाएगा। तो कैलकुलेशन में कई सारी जगह हैं जहां पे आप अपना टाइम बचा सकते हैं, प्लस कंसेप्ट। तो कंसेप्ट कंसेप्ट कंसेप्चुअली आपको समझ में आना चाहिए। तीस परसेंट दिया है तो हंड्रेड परसेंट की तरफ नहीं भागना। ओरिजिनल नंबर थोड़ी उन्होंने हमसे पूछा, उन्होंने तो एक सौ तीस परसेंट निकालने को पूछा है, तो हम डायरेक्ट वन थर्टी की तरफ जाएंगे कि unitary method ही तो लगा रहे हैं। तीस से निकालते हैं, फिर सौ निकालते हैं, फिर एक सौ तीस निकालते हैं, तो जो सौ था वो तो कट पिट जाता, तो क्यों उसके पीछे टाइम वेस्ट करें, डायरेक्ट लिखेंगे। प्लस मल्टीप्लिकेशन, मल्टीप्लिकेशन में दो डिजिट का दो डिजिट से है तो, और किस तरह से उसको आप ब्रेक करके लिख पा रहे हो, या फिर रेनबो मल्टीप्लिकेशन लगा रहे हो, जो भी आप लगा रहे हो, जो भी मेथड है लगाना है। नॉर्मल तरीके से अपने स्कूल कॉलेज वाले तरीके कंपटीशन में अपने को पीछे कर देंगे। नया सीखना पड़ेगा, नए तरीके सीखने पड़ेंगे, और नए तरीकों को अडॉप्ट करने में थोड़ा सा टाइम लगता है। तो थोड़ा सा ही टाइम लगता है ना, बहुत तो नहीं लगता है। अगर आपने एक घंटा इन्वेस्ट कर दिया सीखने में तो आप अपने आगे के छः महीने में पता नहीं कितने घंटे बचा रहे होंगे। तो उस हिसाब से देखिए ना कि छोटा सा टाइम इन्वेस्ट करके एक बड़ा अमाउंट ऑफ टाइम आप अपना सेव कर रहे होगे। तो ये सारी चीज़ें करनी पड़ेंगी, कंपटीशन लेवल पे उतरे हैं तो करना पड़ेगा, और बहुत कन्वीनियंट हो जाता है, मज़ा आने लगता है काइंड ऑफ। नॉर्मल तरीके से करने में टीडियस होता है, टाइम कंज्यूमिंग है, वही एक एक जैसी चीज़ है। इसमें थोड़ा सा आ, कह सकते हैं कि थोड़ा सा इनोवेटिव हो जाता है कि आप कैसे सोच रहे हो। कोई हो सकता है कि 80 प्लस वन इंटू थर्टीन इस तरह से सोच रहा हो, वो भी एक पॉसिबिलिटी है। तो तमाम सारी चीज़ें रहती हैं, ब्रेन का उपयोग होने लगता है ना, दिमाग का, तो मज़ा आता है उसमें, चीज़ें फिर थोड़ा सा अट्रैक्टिव हो जाती हैं, थोड़ा सा डुएबल लगने लगती हैं। तो ये सब चीज़ें। ये था क्वेश्चन नंबर 22, आई थिंक यही लास्ट है। तो ये अपने सारे basics थे जो कि percentage से रिलेटेड होते हैं, है ना। और प्रीवियस ईयर सवाल मैंने आपको तमाम दिखाए, उनको सॉल्व करने का आपको अप्रोच बताया, किस तरह के सवाल आ रहे हैं वो हम लोग देख रहे हैं। आगे की क्लासेस में जो ऊपर ये अपने आ, बचे हुए कंसेप्ट्स हैं, मतलब बचे हुए क्या, जो कंसेप्ट पहली क्लास में basics में सीखे थे, इनके एप्लीकेशन जो सवाल आ, एप्लीकेशन बेस्ड जो सवाल आते हैं वो किस तरह के दिखते हैं, उनको हम सॉल्व कैसे करते हैं। Percentage में हम रेशोज का तो जम के प्रयोग करते हैं, बहुत सारे जगह आप देखोगे रेशोज का यूज़ कर रहे होते हैं। रेशो से क्या होता है कि एक्चुअल वैल्यू लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती, वो रेशोज अपने आप में कैलकुलेशन को मेरे आसान बना देते हैं, इसलिए मैं उसको बहुत यूज़ करता हूँ। जो भी फास्ट तरीके से सॉल्व करते हैं सब लोग इसी तरह की अप्रोच को फॉलो करते हैं। तो आपको भी अगर आपके लिए नहीं है ये अप्रोच तो सीख लेना है आपको, अपने जो डाउट्स हैं उनको क्लियर कराओ, इस तरह के सवालों को और आप करते चलो। थोड़े से और 10-15 सवाल आप देख लोगे बेसिक्स में अपनी किताब से, मोर देन इनफ, आपका basic percentage का एकदम कवर हो जाएगा। उसके ऊपर जो कंसेप्ट बेस्ड सवाल हैं उनके तरीके मैं आपको सॉल्व करने के बताता चलूंगा, प्रैक्टिस क्वेश्चंस में आपको दिखाता चलूंगा। आप पैरेलली बुक के क्वेश्चंस को करते चलना। मैं ये बिल्कुल नहीं चाह रहा हूँ कि आप उसको पेंडिंग रखें कि पहले percentage में पढ़ लूँ उसके बाद फिर मैं सॉल्व करूँगा, ये नहीं, बाद बाद कुछ नहीं होता। जो देखा बेसिक आपको पता है ये ये चीज़ें कर रहे थे, बेसिक सवाल छांट के सॉल्व करते चलो, खत्म। तो क्वेश्चंस आपके पैरेलली कंप्लीट होते चलेंगे। और एक्स्ट्रा जो टाइम है आपका है ना, वो छः घंटे वाला जो याद रखना, दो घंटे यहाँ पे आप दे रहे हो बहुत अच्छी बात है, पर अगर वो छः घंटे आप नहीं दे रहे हो तो ये दो घंटे भी फिर बेकार है। तो सेल्फ स्टडी तो चाहिए, उसी के लिए टाइम आपको इतना मैं दे रहा हूँ, और उसके बिना काम नहीं चलेगा, मतलब प्रैक्टिस ही नहीं बनेगी ना। पढ़ने के लिए नहीं पढ़ रहे हैं हम लोग, हम लोग एग्जाम क्लियर करने के लिए पढ़ रहे हैं। तो एग्जाम क्लियर करने के लिए जो ज़रूरी है सब करना है। पढ़ाई लिखाई हो गई स्कूल कॉलेज में जितनी करनी थी।